हेलो स्टूडेंट जी, आप सभी का मोस्ट वेलकम. आज मैं आपको बताऊंगा कि बिना कुछ पढ़े, बिना कुछ याद किए, जी हाँ, आपको पढ़ाई करने की ज़रूरत नहीं है और ना ही कुछ याद करने की ज़रूरत है। आपने सही सुना, आपको कुछ भी पढ़ाई करने की ज़रूरत नहीं है और ना ही कुछ याद करने की ज़रूरत है। आपको बस ज़रूरत है ट्रिक सीखने की, जो मैं आज की वीडियो में आपको सिखाऊंगा। ऐसा ट्रिक सिखा दूंगा भाई, ऐसा ट्रिक सिखा दूंगा कि एग्जाम में जाते ही क्वेश्चन पेपर देखते ही आप मुझे ही याद करेंगे। जी हाँ, Class 10 Math के सभी ऑब्जेक्टिव ऐसा ट्रिक से आपको बताऊंगा, ऐसा ट्रिक से बताऊंगा जो कि मात्र आप दो सेकंड में करेक्ट आंसर चूज करेंगे, है ना। Class 10th के मैथ के सभी ऑब्जेक्टिव भाई, सभी ऑब्जेक्टिव, एक दो ऑब्जेक्टिव की हम बात नहीं कर रहे हैं, सभी ऑब्जेक्टिव आपको ट्रिक से सिखा देंगे, ट्रिक से सिखा देंगे। ऐसा ट्रिक से सिखाएंगे भाई कि आपको बिना कुछ पढ़ाई किए, मतलब आपको पढ़ाई भी नहीं करना, ऐसे ट्रिक सिखाएंगे और ना ही कुछ याद करना है। याद करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि याद करना एक ऐसा पढ़ाई है जिसे सुनते ही स्टूडेंट की माथा भारी हो जाता है। इसलिए ना ही आपको पढ़ाई करना और ना ही आपको याद करना, मात्र आपको ये वीडियो देख के ट्रिक सीखना है और आपको दो सेकंड में ऑप्शन तक पहुंच जाना है। आपको मेरे बातों पे कुछ भी यकीन नहीं होते होंगे, आप सोचते होंगे ये क्या क्या बोले जा रहा है, बट आज मैं साबित करूंगा कि आप जो सुन रहे हैं वही मैं बोल रहा हूं। आज की क्लास में हम आप सभी को बताएंगे Class 10th के मैथ के सभी ऑब्जेक्टिव भाई ट्रिक से सिखाऊंगा, ट्रिक से सिखाऊंगा भाई, वो भी दो सेकंड में। आपको यकीन नहीं होते होंगे, बट बिना वीडियो देखे आपको यकीन भी नहीं करना है, है ना। सभी बच्चे पंचानवे परसेंट नंबर से आएंगे, फर्स्ट डिवीजन, फर्स्ट डिवीजन आएंगे, वो भी पंचानवे परसेंट, नाइन्टी फाइव परसेंट स्कोर करेंगे सभी बच्चे। Class 10th के मैथ के बच्चे सभी बच्चे फर्स्ट डिवीजन आ जाएंगे। पिछले दो साल से सभी बच्चे फर्स्ट डिवीजन आ रहे हैं, तो आप क्यों नहीं आएंगे? जरूर आएंगे, हंड्रेड परसेंट हम क्लियर हैं, हम कंफर्म हैं, आप जरूर आएंगे फर्स्ट डिवीजन, है ना। बस आपको वीडियो को लास्ट तक देखना है, आपको लास्ट तक देखना है। इस वीडियो को लास्ट तक देखने के बाद आपको दस से पंद्रह मार्क्स फ्री में मिल जाएंगे, मतलब ज्यादा मिल जाएंगे। तो चलिए भाई, ज्यादा बातें नहीं करते हैं, बस वीडियो स्टार्ट करते हैं। आपको वीडियो को एंड तक देखना है और ध्यान से अच्छे से समझ समझ के वीडियो को देखना है और ट्रिक को सीखना है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट हो गए हैं, आपको ध्यान से देखना है, मेरे बातों को सुनना है और समझना है, है ना। वीडियो स्टार्ट हो गए हैं, ठीक है। देखिए Class 10th Math के ये Part 3 वीडियो है, Part 3 वीडियो है। इससे पहले भी हमने पार्ट वन पार्ट टू वीडियो बना रखे हैं, ठीक है। अगर आप उन वीडियो को नहीं देखे हैं तो कैसे देखना है, कहां से देखना है, सब कुछ आपको बताएंगे। आप बने रहिए वीडियो एंड तक, ठीक है। आज की क्लास के आप ट्रिक सीखिए। ये कोई वीडियो वन शॉट नहीं है, जी हाँ, वन शॉट वीडियो नहीं है। वन शॉट का मतलब ये होता है कि Class 10th के जितने भी मैथ में ऑब्जेक्टिव हैं सभी ऑब्जेक्टिव एक ही वीडियो में बताना। एक वीडियो में बताएंगे तो पाँच छः घंटे की वीडियो बन जाएंगे, है ना, उससे भी ज़्यादा बन जाएंगे, दस पंद्रह घंटे की वीडियो बन जाएंगे। इसीलिए ये वीडियो कोई वन शॉट वीडियो नहीं है।
आपको हम सिखाने आए हैं, आपका टाइम पास कराने नहीं आए हैं, है ना। तो सीखिए, आज की क्लास में हम ऐसे वाले ऑब्जेक्टिव सिखाएंगे। बता दूं आपको आगे बढ़ने से पहले कि यहाँ पे हम वही क्वेश्चन लाते हैं जो कि आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आए, ठीक है। ऐसा नहीं कि यहाँ पे चलो ये वीडियो लाए हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हो सके आपके एग्जाम में आएंगे, नहीं आएंगे नहीं भैया, हंड्रेड परसेंट आएंगे ही आएंगे, मतलब आएगा हंड्रेड परसेंट, है ना। हम श्योर हैं, ऐसे क्वेश्चन सभी के एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आपके एग्जाम में क्यों नहीं पूछे जाएंगे, आपके भी एग्जाम में पूछे जाएंगे और आप फर्स्ट डिवीजन आएंगे ही आएंगे। कैसे आएंगे तो इस वीडियो को देख के ट्रिक सीखने के बाद आएंगे, ऐसे नहीं आएंगे। आप ट्रिक सीखिए। ट्रिक क्या है यहाँ पे देखिए, पहले क्वेश्चन को देखिए और समझिए, ठीक है। उसके बाद आपको ट्रिक बताएंगे, आपको बस ध्यान से वीडियो को देखना है। देखिए क्वेश्चन में यहाँ पे जो भी नंबर, जो भी संख्या दिए हुए हैं, तीन, बारह और पंद्रह, इतना के लॉस हुआ, लॉस हुआ का मतलब हो गया लघुत्तम, यानी यहाँ पे एलसीएम। आपको लॉस हुआ का मतलब सिर्फ और सिर्फ एलसीएम याद रखना है, मन में ध्यान रखना है। और उसके बाद कह रहा है मोसवा, मोसवा का मतलब एचसीएफ आपको मन में रखना है, मतलब ध्यान में रखना है। इतना निकालने कह रहा है, ऑप्शन चाहे जो भी रहे, ठीक है। आपको ट्रिक सीखना है। चलिए ट्रिक आपको हम सिखाते हैं। पहले आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा, ट्रिक हम स्टार्ट कर दिए हैं, है ना। देखिए अगर आप ट्रिक सीख लेते हैं ना तो आप मन ही मन कर लेंगे बिना पेन उठाए। जी हाँ, यह कलम लेने की कोई जरूरत नहीं है। आप क्वेश्चन पेपर देखेंगे, क्वेश्चन देखेंगे और ऑप्शन चूज कर देंगे मात्र और मात्र दो सेकंड में भाई, सिर्फ और सिर्फ दो सेकंड में ये काम आप करेंगे। लेकिन उससे पहले आपको ट्रिक सीखने होंगे। ट्रिक सीखिए। ट्रिक क्या है कि जो भी है यहाँ पे उतार लीजिए पहले, आपको हम सिखाने आए हैं, आपका टाइम पास करने नहीं आए हैं। तीन, बारह, पंद्रह आपको यहाँ पे नोट कर लेना है। उसके बाद देखिए, उसके बाद ट्रिक है, देखिए ये तीन और माइनस बारह माइनस पंद्रह, ये सब में माइनस कर देंगे, ठीक है। इसके बाद ये माइनस के सीधा में एक तीर चिन्ह ऐसे देंगे और यहाँ पे ना इसको इसको माइनस करेंगे। यहाँ पे माइनस प्लस नहीं देखेंगे, बस माइनस करना है। ऐसा नहीं कि बड़ा चिन्ह है तो माइनस लगाएंगे, नहीं, सिर्फ और सिर्फ माइनस करना है। तो बारह में तीन माइनस किए या फिर तीन में बारह, जो भी माइनस किए कितना आया, नौ आया। अब माइनस नौ नहीं लिखेंगे, यहाँ पे सिर्फ ये ट्रिक है। ऐसा नहीं कि यहाँ पे तीन माइनस बारह किया तो माइनस नौ आ गया, नहीं, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पे चिन्ह मायने नहीं रखेंगे, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे माइनस करेंगे। यहाँ पे तीन माइनस बारह तो नौ आ गया। चलिए फिर इसमें तीर चिन्ह लगाइए, इन दोनों को माइनस कीजिए, कितना अंतर है, पंद्रह। मतलब आपको सिर्फ अंतर देखना है, डिफरेंट देखना है। इनके इनके बीच कितना अंतर है, नौ का अंतर है। इनके इनके बीच कितना डिफरेंट है, तीन का है, ठीक है। अब इन दो संख्या में से, इन दोनों संख्या में से कौन सा ऐसा नंबर है, मतलब कौन सा ऐसा संख्या है जो कि इनको ना इनको ना इनको पूरा पूरी कट कर रहे हैं। तो ये नौ देखिए, नौ इसको कट, इसको भी, इसको भी सही से कट नहीं करेंगे, लेकिन ये तीन जो है ये पूरे पूरी कट कर रहे हैं। इसको भी कट कर देंगे, इसको भी, इसको भी पूरा के पूरे कट कर रहे हैं, है ना। शेषफल यहाँ पे जो भी बचे, लेकिन कट तो कर रहे हैं भैया। तो ये कट कर गया, इसको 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 कट कर गया, मतलब पूरे पूरी इसको कट कर गया। तो जो कट कर जाए, पूरे के पूरी कट कर जाए, ठीक है, वही हमारा एचसीएफ हो जाता है।
एच सी एफ हो जाता है। ये वाला थ्री जो हो गया, ये थ्री हमारा एच सी एफ हो गया, मतलब कि मौसो हो गया, है ना। ये वाला पहले मौसो निकलते हैं, पहले एच सी एफ निकलते हैं, उसके बाद एल सी एम निकलते हैं। अगर आपको अभी ट्रिक समझ नहीं आए तो बने रहिए वीडियो एंड तक, और भी बहुत से क्वेश्चन में ऐसे ही ट्रिक लाए हैं, आपको हम सिखाने आए हैं, आपका टाइम पास नहीं कराने आए हैं, आप सीख के ही जाएंगे, है ना। देखिए इसके बाद ये तो पता चल गया तीन निकला। अब एलसीएम आप जैसे, इसको हम दो तरीके से सिखाएंगे। एलसीएम जैसे निकालते हैं वैसे निकालिए, तीन बारह पंद्रह लिख दिया ऐसे। सबसे छोटी छोटी संख्या खिलाएंगे तो तीन, तीन एक तीन है, और ये फोर हो गया, ये फाइव हो गया, और कट होंगे क्या, मतलब कम से कम लेके जाना है, और होंगे क्या, नहीं होंगे, तो इनको सबको गुना कर दीजिए। तो तीन गुना चार बारह, बारह गुने पाँच साठ, ये साठ जो निकला हमारा, ये निकल गया एल सी एम, ठीक है। क्या कह रहा है क्वेश्चन की एलसीएम और एचसीएफ निकालें, तो यही आंसर। तो पहले क्या कह रहा है, पहले एलसीएम कह रहा है, उसके बाद एचसीएफ कह रहा है। तो पहले एलसीएम वाला होगा, उसके बाद एचसीएफ वाला होगा, पहले साठ होगा उसके बाद तीन होगा, मतलब इस तरह से साठ तीन, इस तरह से आंसर कहाँ है, देखिए साठ तीन, ये रहा ऑप्शन नंबर ए। आपको अच्छे से सिखाते हैं। इसका दूसरी मेथड सीखिए, क्योंकि हो सकता है अगर आप एग्जाम में फर्स्ट मेथड, ये फर्स्ट तरीका आप भूल जाएं तो आप दूसरी तरीका लगा लीजिएगा। दूसरी तरीका एलसीएम और एचसीएफ निकालना, पहले एचसीएफ निकालना होता है, जो भी यहाँ पे लिखिए इस तरह तीन बारह और यहाँ पे पंद्रह, इस तरह से। अब तीन एक तीन ए और यहाँ पे तीन गुने दो गुना दो, इस तरह से, मतलब कम से कम एकदम तोड़ देंगे जितना आप एक्सप्लेन कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ये बारह हो गया ना जी, ठीक है। अब तीन गुने पाँच और नहीं होंगे। अब अब देखिए यहाँ पे सब में जो रिपीट कर रहे हैं, मतलब तीन इसमें भी है, तीन इसमें भी, तीन इसमें भी है, तो इसको ऐसे घेर लेंगे, है ना। यही हमारा एच सी एफ हो गया, एच सी एफ हो गया। एच सी एफ कितना हो गया भाई, एच सी एफ जो हमारा हो गया वो तीन हो गया, है ना। अब एल सी एम कैसे निकालते हैं, देखिए एल सी एम, इसमें क्या करना होता है कि जो भी बच गया ना उसको उठा के यहाँ पे लिख दीजिए। क्या बचा, एक बचा, यानी एक छोड़ो ना यार, दो गुने दो, दो गुने दो और गुना पाँच, इतना लिख दिया। अब एच सी एफ जो भी निकला है ना उसको भी यहाँ पे लास्ट में लिखना होता है, ठीक है। बस हो गया, सबको मल्टीप्लाई करेंगे वही आंसर साठ हो गया टोटल, फोर पाँच बीस और यहाँ पे तीन, साठ हो गया। ये हमारा आंसर हो गया एलसीएम, ये हमारा एच सी एफ हो गया। चलिए आगे की क्वेश्चन है, आपको हम यहाँ पे सिखाने आए हैं, अच्छे से सिखाएंगे। आगे है कुछ इस तरह से क्वेश्चन है, यहाँ पे एलसीएम है यानी लॉसो और एचसीएफ, इन दोनों का अनुपात निकालना है, ठीक है। अनुपात में यहाँ पे दिया हुआ है, तो सबसे पहले ट्रिक लगाएंगे भैया। ट्रिक क्या है, ट्रिक है कि जो भी यहाँ पे दिया हुआ है पाँच पंद्रह बीस, इस तरह से लिख लेंगे। अब यहाँ पे क्या करेंगे, सब में डिफरेंट लगा देंगे, मतलब अंतर लगाएंगे, पाँच माइनस पंद्रह और माइनस बीस, इस तरह से, ठीक है। अब ये माइनस के सीधा में तीर चिन्ह देंगे, इनमें इनमें अंतर कितना का है, दस है, ठीक है, दस का अंतर है। अब इनमें इनमें अंतर कितना है, पाँच है, इस तरह से लिख देंगे, है ना। अब कौन सा संख्या कौन सा नंबर है जो कि इसमें ना पूरा पूरी भाग लग रहे हैं, मतलब कट रहे हैं, तो पाँच यहाँ पे सबसे मतलब खा रहे हैं, इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से, ठीक है। तो ये पाँच जो है हमारा, यही हमारा एच सी एफ हो गया। और अक्सर हम देख रहे हैं छोटी संख्या जो होते हैं वही ज़्यादा से ज़्यादा मतलब पूरा पूरी कट जाते हैं, तो वही एच सी एफ हो जाते हैं, ठीक है। एल सी एम में आप ऐसे निकालेंगे पाँच पंद्रह बीस, ऐसे भी निकाल सकते हैं, पाँच का पाँच ए, पाँच तिया पाँच चौके। अब नहीं खाएंगे तो सबको गुना कर देंगे तो कितना हो जाएगा, पंद्रह, पंद्रह चौके साठ। ये हमारा जो हो गया, ये हमारा एल सी एम हो गया। क्वेश्चन में ध्यान से देखिए, एल सी एम और एच सी एफ का अनुपात कह रहा है, मतलब पहले एल सी एम है तो यहाँ पे पहले एल सी एम लिखिए, एल सी एम, फिर अनुपात दीजिए, ठीक है, फिर एच सी एफ, यानी इन दोनों का अनुपात कह रहा है, मतलब अनुपात मतलब यानी रेशियो, रेशियो मतलब एक तरह से भिन्न हो जाता है, ठीक है, डिवाइड जैसे लिखते हैं, जैसे यहाँ पे आपको हम बताऊंगा। पहले एलसीएम है तो पहले एलसीएम कितना आया, साठ आया, फिर अनुपात है तो अनुपात, अब एचसीएफ का मान कितना आया, पाँच आया। इसको आप छोटा से छोटा भी कर सकते हैं ऑप्शन मिलाने के लिए। जैसे देखिए इसका मतलब क्या, अनुपात मतलब होता है डिवाइड, मतलब भिन्न हो जाता है, जैसे साठ बटे पाँच भी इसको हम लिख सकते हैं, ठीक है, ये वाला ऊपर होता है, ये वाला नीचे होता है, तो ये कितना हो गया बारह और ये नीचे वन हो गया, ठीक है, मतलब बारह अनुपात यानी छोटा अगर हम इसको करेंगे, कट करेंगे तो बारह अनुपात वन हो गया, ये हमारा आंसर हो जाएगा बारह अनुपात वन, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। इसको हम ऐसे भी आप सीखिए, एक और तरीका से आपको सिखाते हैं, ऐसे सीखिए, क्या दिया हुआ है पाँच पंद्रह बीस, ऐसे, ठीक है, इस तरह से जैसे आप सॉल्व करते हैं जनरली, तो पाँच एक पाँच ए, पाँच तिया और पाँच गुने दो गुना दो इतना। अब ये कौन सा सभी में मैच कर रहा है, ये फाइव जो है ये सभी में है, तो ये हमारा एच सी एफ हो गया, ठीक है, एच सी एफ ये हमारा कितना हो गया, पाँच हो गया, ठीक है। एल सी एम अब निकालेंगे, एल सी एम ये क्या होता है, एल सी एम होता है जितना भी बच गया बाहर उसको यहाँ पे लिख दीजिए, तो वन छोड़िए, तीन गुने दो गुने दो लिख दिया। अब एच सी एफ को भी लिखना होता है, एच सी एफ यहाँ पे लिखेंगे कितना, पाँच। अब सबको मल्टीप्लाई करेंगे वही हमारा फाइनल आंसर, तो कितना हो गया छः, छः दूनी बारह, बारह पंचे साठ, ये हमारा एल सी एम हो गया। बट इन दोनों का अनुपात चाहिए, ठीक है, पहले ये वाला है तो पहले इसका मान कितना है साठ, फिर अनुपात, फिर एच सी एफ का मान कितना है पाँच, ये हमारा हो गया। छोटा से छोटा करेंगे तो ये ये कैंसिल हो गया, ये बारह ये वन हो गया, तो बारह अनुपात वन, ठीक है, ये हमारा ऑप्शन नंबर डी हो गया। तो आपको कौन सा ट्रिक अच्छा लगा, ये वाला या फिर ए वाला, मतलब वन वाला ट्रिक या फिर दो वाला ट्रिक, ठीक है, कमेंट बॉक्स में बताइएगा ताकि मुझे भी पता चले। चलिए आगे की क्वेश्चन देखते हैं। कमजोर से कमजोर स्टूडेंट भी अच्छे नंबर से फर्स्ट डिवीजन आने के लिए उनको यूट्यूब पर सर्च करना है। ये रहा यूट्यूब और इन पे सर्च करना है, ठीक है, ये रहा सर्च और इनमें सर्च करना है, सर्च करना है gulshan math study जी, और यहाँ पे हो गया लाइक, देखिए यहाँ पे gulshan math study, ठीक है, gulshan math study सर्च करना है। सर्च करने के बाद यहाँ पे स्क्रॉल करना है, ये जो प्रोफाइल फोटो देख रहे हैं, लोगो जो देख रहे हैं, प्रोफाइल, प्रोफाइल पे क्लिक करना है।
प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद थोड़ा स्क्रॉल करना है, स्क्रॉल करना है, स्क्रॉल करना है, उनको इस प्लेलिस्ट में आ जाना है। देखिए बिना कुछ पढ़ाई किए, बिना कुछ याद किए ऑब्जेक्टिव सही होने की ट्रिक और सब्जेक्टिव सही होने की ट्रिक सभी हैं यहाँ पे एग्जाम में। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है एग्जाम में कुछ नहीं आए तो क्या करें, यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद उनको ये सभी वीडियो देख लेना है, ये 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 लाइक सभी सीरियली बाय सीरियली सभी वीडियोज उनको देख लेना है। वो कभी भी फेल नहीं करेंगे, अच्छे नंबर से फर्स्ट डिवीजन करेंगे। ये दो साल से वीडियो सभी स्टूडेंट देख रहे हैं और अच्छे नंबर से फर्स्ट डिवीजन हो रहे हैं। आगे क्वेश्चन यहाँ पे संख्या दिया हुआ है, मतलब नंबर दिया हुआ है पच्चीस और पचास, ठीक है। यहाँ पे दो को दिया हुआ है, उसमें तीन को दिए थे, इसमें दो को दिए हुए हैं। इतना के एच सी एफ और एल सी एम का गुणनफल क्या होगा, यहाँ पे गुणनफल कह रहे हैं। क्वेश्चन यही सब एग्जाम में आएंगे ही आएंगे। ऑप्शन भी आप रहने दीजिए, ट्रिक लगाइए। ट्रिक क्या है, ट्रिक है जो भी यहाँ पे दिया हुआ है उसको यहाँ पे उतार लीजिए, मतलब नोट कर लीजिए, पच्चीस और पचास, ठीक है। उसके बाद क्या करना होता है, इन दोनों में माइनस लगा देंगे, मतलब डिफरेंट पता करेंगे, अंतर पता करेंगे कुछ इस तरीके से। तो इन दोनों का अंतर कितना है, पच्चीस है, ठीक है। पच्चीस मतलब माइनस करेंगे एक तरह से पच्चीस आएंगे। अब ये जो पच्चीस आएंगे ये और तो कोई नंबर आया नहीं, सिर्फ और सिर्फ अकेला पच्चीस आया। ये पच्चीस से इसमें भाग लगाएंगे, मतलब पूरा पूरी कटना चाहिए, इसमें भी कट जाएंगे, इसमें भी कट जाएंगे, ठीक है। ऐसे पच्चीस का पच्चीस से पच्चीस दूनी, मतलब पूरा पूरी कट हो जाना चाहिए। कट रहे हैं तो यही हमारा एच सी एफ हो गया, एच सी एफ हो गया, है ना। अब एल सी एम निकालना है, एच सी एफ हो गया, अब एल सी एम निकालना है। एल सी एम के लिए क्या करना होता है, पच्चीस पचास जितने भी नंबर दिया हुआ है यहाँ पे नोट करना है। नोट करने के बाद यहाँ पे कम से कम यहाँ पे खिलाएंगे तो पाँच से कम से कम खिला देते हैं, तो पचास पच्चीस हो गया और यहाँ पे दस हो गया, ये आप ऑलरेडी जानते हैं, ठीक है। और, और इसको थोड़ा माइनस छोटा कीजिए और कम कीजिए, तो एक और यहाँ पे दो, बस ज़्यादा नहीं, एक दो हो गया। इन सब को मल्टीप्लाई कर दीजिए, कितना हो गया, पच्चीस दूनी पचास। ये पचास जो निकला भाई, ये हमारा एल सी एम हो गया, ठीक है। अब क्या कह रहा है यहाँ पे, गुणनफल कह रहा है, मतलब इन दोनों का गुना, ठीक है। तो इन दोनों का गुना कर दीजिए, तो पच्चीस गुने पच्चीस गुने पचास करेंगे तो ये पच्चीस पचे, मतलब पच्चीस गुना पाँच करेंगे ना तो ये आएगा एक सौ पच्चीस और एक शून्य चढ़ा दीजिए, ये हमारा आंसर हो गया, है ना, बारह सौ पचास, बारह सौ पचास ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो गया। अब दूसरा तरीका सीखिए, अगर आप पहला तरीका भूल जाएंगे एग्जाम में तो दूसरा तरीका लगा लीजिएगा। कितना संख्या है, पच्चीस है, पचास है और दिया हुआ है क्या, नहीं दिया हुआ है, पच्चीस पचास ऐसे लिखिए। कम से कम छोटा छोटा संख्या से खिलाएंगे तो पाँच से खिला देते हैं, पाँच गुने पाँच पच्चीस हो गया, पाँच गुने दो पाँच गुने पाँच यहाँ पे हो जाएंगे, ठीक है, पच्चीस दूनी पचास, ठीक है। अब ये ये और ये हमारा जोड़ा लग गया, मतलब यहाँ पे कॉमन आ गया, यानी एक तरह से जो भी संख्या मैच किया उसको घेर लिया। तो जितना भी मैच किया, ये दोनों मैच किया तो इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे पाँच गुने पाँच, ये हमारा हो गया, मतलब एगो इससे निकला एगो इससे निकला, तो ये पच्चीस जो है ये पच्चीस हमारा एच सी एफ हो गया, एच सी एफ, ठीक है। और एल सी एम कैसे होता है, एलसीएम। इसमें क्या है कि जो संख्या बच गया उसको लिख दीजिए। तो बचा यहाँ पे कितना, सिर्फ और सिर्फ दो बचा, तो यहाँ पे दो लिख दीजिए। और यहाँ पे एच सी एफ भी लिखना होता है, एच सी एफ की वैल्यू कितना है, पच्चीस है, तो यहाँ पे पच्चीस लिख दीजिए। बहुत ईजी है, है ना। ये पचास हमारा आंसर हो गया एल सी एम का और ये एच सी एफ हो गया। लेकिन एच सी एफ तो निकल गया, एच सी एफ हमारा कितना निकला पच्चीस, एल सी एम कितना निकला पचास। अब इन दोनों का गुणनफल चाहिए, मतलब इनका इनका गुना, तो पच्चीस गुने जब पचास करेंगे तो आंसर आएगा ये ऑप्शन नंबर बी। ये क्वेश्चन आपके लिए, अगर आप यहाँ तक वीडियो देख लिए हैं तो आई थिंक आप अच्छे से सीख गए हैं। तो अगर आप सीख गए हैं तो इस क्वेश्चन का जल्दी से फटाफट सॉल्व करके कमेंट बॉक्स में बताइए मुझे, ताकि मुझे पता चले कि आपने यहाँ तक वीडियो देख लिए हैं और इस क्वेश्चन को आप सीख गए हैं। ऐसे वाले क्वेश्चन जितने भी एग्जाम में आएंगे आप यूँ दो सेकेंड में मन ही मन ऑप्शन चूज कर पाएंगे।